वेल्कम टू आवर चानल अपस्केल लर्निंग नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में हम पक्षी और हाती की एक छोटी से कहाने लिखेंगे तो चले आएं शुरू करते हैं जंगल में एक छूटी पक्षी छिंटू और एक बड़ा हाती गजोदर रहते थे चिंटू को उसके सुन्दर पंकों की कूपसूरती का गर्व था वह उचे पेडों पर बैटकर जंगल की सुन्दरता का आनन लेता था झाँ झाल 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 उसके खिलाफ गजोदर हमेशा अपने दोस्तों की मदित के लिए तैयार रहता था एक दिन जंगल में भीशन आग लग गई झाल चिंटु अपने पंकों की मदद से बच निकला जबकि गजोदर ने अपनी शक्ति का इस्तिमाल करके अपने दोस्तों को सुरक्षित स्थान पर ले गया झाल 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 इस घटना के बाद चिंटु ने गजोदर की बहादुरी को सराहा और दोनों मित्र एक दूसरे के साथ और भी करीब हो गए यह कहानी हमें यह दिखाती है कि किसी का आकार या साइस उसकी बागीदारी और महतु उसकी महतु पूर्णता को नहीं बदल सकता रचाप झाल झाल झाल